हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग स्वागत है आपका माय चैनल सक्सेस मंच में आज मैं आपके सामने जी इस पेपर फोर सबसे आथा आसान तरीके से एथिक्स कैसे पड़े इसके बारे में लेके आए हूं हम लोग कर रहे थे स्टीविल सेवा के लिए अभी रुची इसका part 1 में आपको पहले करा चुकी आज हम करेंगे part 2 part two में यह जो हमारा जो the description box में link डिया हुआ है आप जा के देख सकते हैं और आज part 2 जो हमारे पहले view water जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं प्लीज में चैनल पर जाके चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए शुरू करते हैं सिवल सेवा के लिए अभी रूची मीन्स एप्टीट्यूट फॉर सिविल सर्विसेज यह आप देख सकते है यहां पर यह इसका स्लेवर्स दिया हुआ है हमने एडिट्यूट कंटेंट स्ट्रक्चर फंक्शन इट्स इंफ्लूएंस एंड रिलेशन विट थू थौट एंड बहेवियर मोलर अल पॉलिटिकल एटिट्यूट सोशल इंफ्लूएंस एंड पर्सुएशन यह सारा हम फांडेशनल वेल्यूज है मिन्स बुनियादी जो मूल्य है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे और होप आज की वीडियो में यह कंप्रीट हो जागा नहीं तो एक और वीडियो है उसके बाद यह पूरा एप्लिट्यूट का चैप्टर खतम हो जागा फिर हम नेक्स च इसके बारे में हम जानेगे एक टॉपिक रह जाएगा हमारा लोग सेवकों के लिए अभी शम्ता या अभी रूची तो वह हम ला एक और वीडियो लाएंगे उसमें कंप्लेट करके आपका यह अप्टिट्यूट खतम हो जाएगा फिर हम आगे का कोर्स कांटीनू करेंगे अब यह जो अभी शम्ता है मिन्स अभी रूची इस दोनों को हिंदी में दो टर्म है इसके लिए अभी शम्ता और अभी रूची तो कंफ्यूज बिलकूर मत हो ना कि दोनों एक ही चीज है यह मैं लास्ट वीडियो में आपको बता चुकी हूँ तो चलिए हम शुरू करते अब धार्ना यह हमने लास्ट में किया ता एक बार आप रिवाइस कर लीजिए इसके बाद हमने विशेष्टाएं देखी ती इसकी साथ विशेष्टाएं थी इसको पूरे डेटेल में मैंने समझाया तो आप देख लीजेगा लास्ट वीडियो में आज हम करेंगे अभी शमता एवं बुद्धी मत्था तो पहले आप यह बदाये कि बुद्धी मतथा से आप क्या समझते हैं बुद्धी मत्था मीश आटियू लेवल कि जिस बन्दे का आई को लैवल कु lebih ज़तना जाधा होगा उसे मतलब कि उसके माक्स आल्मोस्था उसके एक्जाम में ज़ान नॉर्मली यही common terms यही समझी जाती हो बुद्धी मत्ता से जिसका IQ level ज्यादा है उसके marks ज्यादा है इसका IQ level कम है उसके marks कम अगर हम इसको relate करेंगे अभी शमता से या अभी रूची से तो उसमें दोनों में क्या relation होगा अगर सह संबन्ध होगा या सह संबन्ध नहीं होगा इसके बारे में बात करेंगे आज के lecture में तो यह दोनों जो अधारना है अभी शमता मैं आपको बता चुकी हूँ पहले ही क्या होती है और बुद्धी मत्ता आज हम जैसे डिसकस किया कि IQ level कितना हमारे कुतनी बुद्धी है कितना IQ level तेज है यसी का तो इन दोनों में जो अंतर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है क अंतर पास में है इसका बर असंभव नहीं है इन दोनों में रिलेशन ग्याद करना तो यह तो पहले ही बतातू कि अगर किसी ज्यादा किसी व्यक्ति के या एस्पिरिंट्स के ज्यादा माक्स आते हैं तो हम कह सकते हैं कि उसकी जो बौधिक शमता है या बुद्धी मत्ता ह जबकि अभी शमता जो होती है अभी रुचिय उसका संबने एक विशेष छेत्र से होता है कि उस विशेष छेत्र में पार्टिकुलर उसकी कितनी शमता है कितनी पकड़ है गुद्धी मत्ता कि जो अबधार्णा है इसके अंदर मानसिक योगिताओं का एक मात्र मापदंड माना जाता है इसमें मानसिक योगिताओं को जादा ध्यान में रखा जाता है जबकि अभी शमता के अंतरगत यह माना जाता है कि व्यक्ति में एक दूसरे से स्वतंत्र बहुत सारी योगिताओं हो सकती है बहुत सारी शमताओं हो सकती है जैसे कि इसकी विशेष ताओं में अभी शम्ता कह सकते हैं, जिन छेत्रों में जैसे कि उंची तार्किक शम्ताओं की आवशक्ता होती है, तार्किक शम्ता है मतलब गढ़ना करने की शम्ता और विज्ञानिक जो खोज होती है, डिस्कवरीज करने की शम्ता, अगर उनकी आवशक्ता होती है, तो उसमें बुद शम्ताओं की आवश्यक्ता होती है उनमें बुद्धी मत्ता तता अभी शम्ता में उचा सह संबंद मिलना जरूरी होता है आपने डॉक्टर्स को देखा होगा ज्यादा तर तो उनकी अंदर IQ लेवल अधिक होगा तभी और IQ लेवल के साथ साथ डॉक्टर बनने की शम्ता भी होगी उनके अंदर यह दोनों चीज़े होंगी तभी वो डॉक्टर बन सकते हैं कोई साइंटिस्ट होगा अगर उसके अंदर साइंटिस्ट बने की काबलियत है डिस्कवरी करने की खोज करने की उसका IQ लेवल अधिक है मैं सिंपल लेंग्वेज में समझा दो कि उसे साइं अगर उसके अभी शम्ता उसमें ऐसे गुण है ऐसी शम्ताइं है जिसके कारण वो वेग्यान अगर उसे डॉक्टर की डिग्री एंबीएस कराया जाए तो वो डॉक्टर बन सकता है उसके अंदर एसे गुण भी होने चाहिए आईक्यू लेवल के साइट तो मतलब इन में बहुत अच्छा होता है अगर बुद्धी मत्ता और अभी शम्ता उची तार्किक शम्ताओं के लिए इसमें आप लोग अगर एक्जांपल लिखेंगे तो वेग्यानिक गणितग या दाशनिक बनने के लिए किसी की अगर अभी शम्ता अधिक है तो उसके अंदर छोटना चे को अधिक मत्ता कीके आइक्यू लेबल की बात की लेकिन मगेर इसके एक और छह度 होता है जिसमें बोधिक शम्ता इसमें कम और अभी शम्ता मत्शांत मकत अगर शम्ता अधिक होगी तो उची अभिए शम्ता का अनिवारे अर्थ या नहीं हे कि पुद्धि मत्त कि अगर किसी को painting की शम्ता है painting में ज्यादा शम्ता है किसी को interior decorator में ज्यादा अभी शम्ता है तो इस level के काम के लिए IQ Level का बहुत ज्यादा होना आवश्यक नहीं है तो आप ये दोनों चीजों के बारे में comparison कर चुके होंगे IQ level वहां मैटल करता है जहां पर हमें देखना होता है कि कोई चीज समझनी होती है और मैट्स के संभ समझने होते हैं सायन्स के कैसे डिसकरील्स भी वह समझना होता है या कोई दाश्निक चीज समझनी होती है उसके लिए IQ level की बहुत ज़्यादा जरूत होती है रेकिन जहां पर हमें कोई यह रहाएगया थे प्रह्म करने सरन होता है यह सबक्रम करना होती है इंटीर टेकोरेटर नहीं दिन्सक्राना मैं होती इस अखी होती है अभी शहमता करे यह भी होती है उद्न दोनों की डही कंपैरेजन समझ गहाएं तो यह अपको चीज क्लियर हो गई होगी अकर नहीं होई है तो कमेंट करके प्लीज बताईए मैं इसे दुबारा दुबारा वीडियो बनाऊंगी और उसे जरूर करूंगे आप लोगों के लिए चलिए आगे बात करते हैं अभी शम्ता और रुची अभी शम्ता विशेश ग तो यह singing, interest & up, पसंद, रुची ही होती है कि kaç चीज में रुची है रुची को मैं समानने ओर्थों में आपको कोई बी बच्चा है उसको बोला जाये कि आपको तीन काम दिये जाते हैं आपको पढ़ने के लिए कहा जाएगा, आपको खेलने के लिए कहा जाएगा और आपको सूने के लिए कहा जाएगा अब इन तीनों विकल्प में से कोई एक विकल्प चुनिए तो वो obvious है कोई बच्चा है तो खेलने के लिए ही चुनेगा ऐसे ही जिसकी जिस चीज में रुची होगी वो उसी हिसाब से काम करता है तो रुची से ये बिल्कुल भी तय नहीं किया जा सकता कि उस छेतर में उसका कारण इस पादन अधिक होगा means कि अगर कोई बच्चा खेलने में इंटरस्टेड है तो उससे बिल्कुल भी ये निकाला जा सकता कि उसकी शमता भी खेलने में ही होगी इसके बारे में मैं आगे डिटेल में अच्छे से समझाती हूँ तो आपको अब इस रुची का मतलब तो समझ में आगया होगा अब हम बात करते हैं दोनों के रिलेशन के बारे में कि अभी शमता और रुची में क्या रिलेशन होता है इसमें मैंने चार पॉंच दिये हुए यदि अभी शमता का इस तर अधिक हो पर रुची बिल्कुल नहों तो सफलता संदिक्त होती है सफलता में शंशे होता है सफलता मिलने में बहुत ही रुकावट आती है इसको एक्जामपल के साथ समझते हैं यदि किसी एस्पिरेंट्स को सत्रंज खेलने में उचित तार्किक शमता है बट उसे सत्रंज खेलने में कोई रुची नहीं है रुची होती है कि उस particular खेल को खेलने में उसे आनन्द आना चाहिए सत्रंज खेलने में उसका IQ लेवल इतना अच्छा है कि अगर खेले तो बहुत अच्छा खेल सकता नेक्स्ट बात करते हैं यदि अभी शम्ता बिल्कुल नहीं हो और रुची हो तो भी शफलता संधिक्द होती है इसमें एक एक्जाम्पल के साथ समझते हैं कि जैसे कोई लो आईक्यो लेवल का बच्चा है मतलब की मन्द बुद्धी बालक है और उसका आईक्यो लेवल हम कह अनुसार उस खेल का चयन करें और उसमें अपना केरियर बनाने की सोचे तो वो नॉर्मली मतलब उसकी सफलता संधिक्द होगी वो और कॉमन बच्चों के हिसाब से और बच्चों की साब से वो नहीं बना सकता उसमें मैं यह कॉमन बात कर रही हूं एक्सेप्शनल केस बहुत ज्यादा डिफिकल्टीज आएगी अगर इसी तरह और एक्जामपल ले लेते हैं अगर कोई वेग्यानिक के साइंस की एक्सपेरिमेंट करने में किसी को मज़ा आता है अच्छे लगते हैं लेकिन उसका आईक्यू लेवल कम है वो मतलब की समझ नहीं पाता उसमें साइंस का डिसकावरी करने की तो भी सफलता बहुत संदिग्द हो जाएगी मिलती है सबलता आसा नहीं है बहुत से एक्जामपल जिनको सफलता मिली लेकिन मैं कॉमन बात करी कोई परस्टनली से बिल्कुल भी ना ले यह कॉमन चीजे होती है तो अगर अभी शमता ना अभी शमता हो ना रूची हो तो भी सफलता की संभावना नहीं यह तो बहुत ही ओब्यस है एक वकील है माल लेते एक वकील को पहाड पे चड़ने की कोई रूची नहीं है उसको जैसे हम लॉयर लेते हैं उसको बिल्कुल भी पहाड पे चड़ने की एवरेस्ट फतह कर कि कोई रूची नहीं है और वकील है तो उसे अभी शम्ता भी नहीं होगी क्योंकि वो अपना केरियर वकालत में बना चुका है तो ना अभी शम्ता ना रूची तो सफलता तो वो कामी नहीं करेगा तो उसे सफलता उस सेथ में कहां से मिलेगी थाड और बहुत ही अच्छा य जिन्होंने नाम रोशन किया है इंडिया का वो उनके साथ जरूर ऐसी ही बात हुई होगी उच्छ रुची और उच्छ अभी शमता एक साथ उपस्थित होगी सचिन तैंदुलकर हो गए और हमारे सदार बल्ला भाई पटेल बहुत सारे ऐसे लोग हैं डॉक्टर अबुलकला माजाद तो उनके अंदर उच्छ रुची के सासत उच अभी शमता भी होगी तो सफलता में कोई संदिक्ता नहीं होगी अतिशय सफलता वहां प्राप्त होगी अंगिरत नाम है इस छेत्र में तो आपको यह अच्छे से बिल्कुल समझ में आ गया होगा कि इसमें चार केसे तो यह चार केसे बिल्कुल आपको कोश्चन के अकोर्डिंग अपना आंसर देंगे जैसे कोश्चन आएगा उसके अकोर्डिंग आप इस आंसर राइटिंग को चूज करेंगे आगे हम बात करते हैं बहुत ही इजी टॉपिक अभी शमता परिक्षन सारे एस्पिरेंट जो है और अर्थमेटिक आपका कैसे है रीजनिंग कैसे है आपकी आप फिजिक्स में कैसे हैसा मतलब कि हर एक शेत्र में अगर आपकी शमता को ना पा जाता है तो उसके लिए सी सेट का एक्जाम दिया जाता है ऐसे ही मैट का एक्जाम होता है मैनेजमेंट एप्टीट प्रिक्षन इस ताइप से होता है कि किसी भी प्रत्याशियों को सीखने की शमता को परखने के लिए इन परिक्षनों का सहारा लिया जाता है कि उसके अंदर कितनी capability है कि वो कोई काम कर सकता है यह अभी शमता जो परिक्षन है यह सामान्य अभी शमता परिक्षन भी हो सकता है जिसे जर्नल एप्टिट्यों टेस्ट कहते हैं और छेत्र विशेश के लिए भी अभी शमता परिक्षन होता है जिसे specific एप्टिट्यों कहते टेस्ट कहते हैं समान में अभिशम्ता परिक्षन में एक साथ कई छेत्रों के लिए अभिशम्ता परिक्षन लिया जाता है जैसे कि यह तो आपको बताने की कोई जरोती नहीं है मुझे सेट का एक्जाम्पल आपके सामने है आप लोग देते हैं तो हर एक सब्जेक्ट में देते हैं तो वो कई छेत्रों में आपके जो भी कुशलता है अभिशम्ता है उसको इसमें परखा जाता है और इन सबका जो आकड़े होते हैं अंक होते हैं उनको एक साथ कमबाइन करके फ ज हमारे लिए capable है या नहीं हमारे छेत्र में आनिक ली capable है या नहीं तो यह समझ में आगया होगा और भी बहुत सारे टेस्ट होते हिस यह मैने commonly नाम बताए हैं। जो कि आप लोग जानते हैं अच्छे से इन टेस्टों के बारे में जानते होंगे। तो आज हमारे यह ही पर ठतम होता है आज हम ने 3 ठतम किया अभी शम्ता और बुद्धी मत्ता में समभन्ध देखा अभी। अर रुची में संभन्ध देखा और अभी शम्ता परिक्षन होता है और कौन-कौन से बढ़ें देखा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे लोग सेवक क करवादूंगी और साथ में जल से जद नया लेक्चर लाके कोशिश करूंगी कि आपका जी एस पेपर फोर फटाफट कम्प्लीट करवाऊं तो इसके लिए हमारे चैन को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिए सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और बेल आइकन सरूर तबाईएगा थेंक्यू थेंक्स पर वटिए